हाई गाई जाभाई चैनल ओल इन वर में आपका स्वाखित है एपी रच्छा बंदल राखी का तहवार भाई बहन का तहवार होता है तो क्यों ना अपने प्यारे भाई के लिए अपने हाथ से एक ब्यूटिफुल राखी बनाए जिसे वो पहन कर और भी खुस होंगे और हमे पहना कर खुस ही होगी इसके लिए हम मौली लेगे और इसके दोनों साइड इस तरह निदिल को लगा लेंगे अब इसमें एक गोल्डन परल डाले लेंगे और दो वाइट पलस डालेंगे फिर गोल्डन परल डालेंगे फिर हम दो वाइट पल्स रालेंगे अब इसे हम इस तरह सेंटर में कर लेंगे तो ये देखिए एक गोल्डन दो वाइट और एक गोल्डन दो वाइट है अब गोल्डन पल्स में दूसरे साइट की नीडिल को इस तरह इंसरट कर लेंगे और इस तरह खीच लेंगे तो ये देखिए इस तरह का बन के तयार होगा अब फिर से दो वाइट पर्स डालेंगे फिर दूसरे साइड दो वाइट और एक गोल्डन पल डालेंगे फिर से हम दूसरे साइड की निडिल को इस तरह गोल्डन पल में इंसरेट कर लेंगे और मॉली को इस तरह खीच लेंगे तो ये देखिए ये पैटर्न बन के तयार हुआ है आपको जितना बड़ा पैटर्न तयार करना है आप इससे तयार कर सकते हैं अब हम फिर से वाइट दो पल्स डालेंगे फिर दूसरे साइड दो वाइट और एक गोल्डन पल्स डालेंगे और इस तरह दूसरे साइड की निडिल को गोल्डन पल में इंसर्ट करके इस तरह निकाल लेंगे और इसे खीच लेंगे अब फिर से एक साइट दो वाइट और दूसरे साइट दो वाइट और एक गोल्डेन पल डालेंगे और दूसरे साइट की निडिल को गोल्डेन पल में इस तरह इंसर्ट करके इसे इस तरह खीच लेंगे तो ये देखे ये बन के तयार हो गया है हमें इतना ही बड़ा चाहिए अगर आप इसे और बड़ा बनाना चाहते हैं तो इसी तरह आप इसे continue रखिएगा अब इसे और मजबूत और tight करने के लिए हम निडिल को ये जो white pulse है इसमें insert करके इस तरह निकालते जाएंगे फिर golden pulse में इस तरह इंसर्ट करके इसे निकाल लेंगे और फिर से white pulse में से इसे निकाल लेंगे फिर last में not लगा लेंगे अब एक मॉली के धागे को कट कर लेंगे अब इसे और सुन्दर बनाने के लिए ये dark red pulse लिए है अब इसे डाल कर इस तरह बीच में सेट कर लेंगे फिर निडिल को right side से इस तरह इंसर्ट करके निकाल लेंगे हम इसे प्रेस करके white pulse के बराबर नहीं किये हैं ये थोड़ा उंचा ही है अब फिर से dark red pulse को लिए और इस तरह बीच में सेट कर लेंगे फिर निडिल को right side से इस तरह इंसर्ट करके दूसरे side से निकाल लेंगे अब फिर से dark red pulse को डालेंगे और इस तरह बीच में सेट कर लेंगे फिर निडिल को right side से इस तरह इंसर्ट करके निकाल लेंगे अब फिर से हम dark red pulse को डालेंगे और इस तरह बीच में सेट कर लेंगे फिर निडिल को right side से इस तरह इंसर्ट करके दूसरे side से निकाल लेंगे अब फिर से red pulse में डालेंगे और इसे निकाल लेंगे इसे हम घुमा कर नहीं दिखा रहे हैं जिससे आप confuse ना हो राइट side से इस तरह golden pulse में डालकर इसे निकाल लेंगे फिर dark red pulse में डालेंगे और इसे निकाल लेंगे फिर राइट side से golden pulse में डालेंगे और इस तरह निकाल लेंगे फिर dark red pulse में डालेंगे और इसे निकाल लेंगे फिर नीडिल को राइट साइट से गोल्डन पल में इस तरह डाल कर निकाल लेंगे फिर डार्क रेट पल में डालेंगे और इसे निकाल लेंगे फिर राइट साइट से गोल्डन पल में इस तरह नीडिल को डाल के दूसरे साइट से निकाल लेंगे अब इसे लाश्ट में लॉक कर लेंगे ये अच्छे से मजबूत हो गया है और ये बनके तयार हो गया है अब इसकी डोरी बनाने के लिए हम मॉली लेंगे ये हम डबल मॉली लिए है और ये थोड़ी मोटी है इसलिए इसमें निडिल लगा लेंगे और इसे गोल्डन पल में इस तरह इंसर्ट करके निकाल लेंगे अब इसको इस तरह मोड़ कर इसमें वाइट पल डालेंगे और इसमें इस तरह नाट लगा लेंगे फिर इसमें एक वाइट पल डालेंगे और लाश्ट में इस तरह नाट लगा लेंगे और इसे कट कर लेंगे इसी तरह हम दूसरे साइट की वी डोरी तयार कर लेंगे और लाश्ट में इन दोनों को इस तरह रखके बरावर कट कर लेंगे तो ये लीजिए कितनी सुन्दर राखी बनके तयार हुई है आप भी इसे जरूर बनाईए और आपको मेरा वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताईएगा आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद